गाइज इस वक्त जो आप वीडियो में देख रहे हो यह है छेसो साथ मेगावाट का कुलिंग टावर और इस तरह के यहाँ पर दो कुलिंग टावर हैं जो इस वक्त आप वीडियो में आसानी से देख सकते हो इस तरह के कुलिंग टावर आपको सिर्फ थर्मल पाव की जो वीडियो है उसमें आपको वो cooling tower देखने को मिले होंगे जो बिलकुल अलग different होते हैं वो single unit के लिए single नहीं होते हैं उसमें छोटी छोटे बहुत सारे cooling tower बने होते हैं like 8 cooling tower एकटे एक साथ होते हैं connect एक दूसरे से या फिर 6 cooling tower होते हैं छोटे साइस के पर यह जो आप वीडियो में देख रहे हो यह बड़े cooling tower है जो single unit के लिए single separate बनाए जाते हैं यह cooling tower connect है इस तरफ में यह बने हुए boiler के साथ यह है 660 megawatt का boiler जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe कर देना